बैतूल जिले के दक्षिण वन मंडल के सावल मेंढा रेंज के जंगल में रविवार को एक तेंदुआ पेड़ में फंस गया। सूचना के बाद वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी मौके पर पहुंचे थे। महाराष्ट्र के मेलघाट टाइगर रिजर्व की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद तेंदुए का रेस्क्यू कर लिया, जिसकी रास्ते में मौत हो गई। सावलमेंढा में पीएम करवाया गया। सीसीएफ वासु कन्नौजिया ने बताया कि स्पॉट से रेस्क्यू करने के बाद तेंदुए को सावलमेंढा की ओर लाया जा रहा था। इसी दौरान उसने दम तोड़ दिया। जिलका मेलघाट टाइगर और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के पशु चिकित्सकों की निगरानी में पोस्टमार्टम किया गया। जांच रिपोर्ट एक दो दिन में आएगी, जिसके बाद मौत के कारणों का पता चल सकेगा। किसी गड़बड़ी और प्रोटोकॉल के पालन में चूक के सवाल पर उन्होंने कहा कि वहां सभी एक्सपर्ट पशु चिकित्सक मौजूद थे। ऐसे में इसकी संभावना कम है। मौके पर मिले तार के फंदे को लेकर उन्होंने बताया कि अब तक विभाग का ध्यान पहले वन्य प्राणी का रेस्क्यू था, लेकिन फिर भी डॉग स्क्वाड को जांच के लिए जंगल में उतारा गया है। इससे पहले रेंजर मानसिंह परते ने बताया कि आज सुबह जंगल जाने वाले ग्रामीणों ने किसी वन्य प्राणी की दहाड़ सुनी। इसके बाद मौके पर जाकर देखा तो वहां एक तेंदुआ एक फंसा मिला। इसके बाद तेंदुए के रेस्क्यू के लिए अमरावती स्थित मेलघाट टाइगर रिजर्व की टीम से संपर्क किया गया है। एसडीओ फॉरेस्ट भैंसदेही देवानंद पांडे ने बताया कि तार में फंसे तेंदुए का महाराष्ट्र की मेलघाट टाइगर रिजर्व टीम ने रेस्क्यू किया। इसके पहले उसे ट्रैंकुलाइज कर बेहोश किया गया। तेंदुए को अब सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के दल को सौंप दिया गया। स्थानीय लोगों ने बताया कि तेंदुआ संभवतः शिकार के लिए लगाए फांसे में फंस गया होगा। ग्रामीण इलाकों में अक्सर शिकारी वन्य प्राणियों का शिकार करने के लिए फांसे का इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए शिकारी जंगल में लोहे के तार या फिर रस्सी का फंसा बनाकर डाल देते हैं, जिसमें वन्य प्राणी फंस जाते हैं, जिसका बाद में शिकार कर लिया जाता है। आशंका है कि यह तेंदुआ भी इसी फांसे का शिकार हो गया होगा। यह घटनास्थल सुपाका से एक किलोमीटर दूर और खोमई से तीन किलोमीटर दूर अंदर जंगल के कंपार्टमेंट नंबर सात सौ उनतीस में हुई। घटना के समय वन विभाग के कर्मचारियों ने लोगों की आवाजाही रोक दी थी।